ओम शांति। श्री कृष्ण जन्माष्टमी की बहुत बहुत बधाइयाँ हो। हम सभी ब्रह्मावत्सों के लिए ये पर्व संसार से बिल्कुल ही न्यारा है। लोग तो केवल व्रत रखेंगे, रात तक व्रत रखेंगे, कुछ पूजा पाठ भी करेंगे, लेकिन हम ब्रह्मावत्स श्री कृष्ण का आह्वान कर रहे हैं और वे शीघ्र आएँगे। सतयुगी दुनिया का आरंभ ही उनके द्वारा होगा। हम चाहेंगे कि हम भी उनके साथ रहें। श्री कृष्ण से तो सभी भक्त भी बहुत प्यार करते हैं, पर सोचना ये है, क्या वे भी हमसे प्यार करते होंगे? सोचें आज। वे उनसे ही प्यार करते हैं जो उनके समान रहमदिल हैं, जो उनके समान सभी को सुख देते हैं, जो बहुत पवित्र आत्माएँ हैं, जो क्रोध मुक्त हैं, जो विश्व कल्याण के कार्य में लगे हुए हैं। और उनके साथ आने की शर्त यही है कि जो संस्कार उनके, जिनके वही संस्कार बन जाएँगे, वे उनके साथ आएँगे। जैसे ज्ञान रत्नों से उन्होंने अपने को भरपूर किया, जो स्वयं को ज्ञान रत्नों से भरपूर करेंगे, वे उनके साथ आ जाएँगे। तो आज के दिन हम खुशियों में जीवन को व्यतीत करें, आज की दिनचर्या आनंद में बीते। हम इस धरा पर अब श्री कृष्ण के साथ होंगे, न केवल उनको देखेंगे, लेकिन उनकी सखा होंगे, उनके राज्य में होंगे, और वो राज स्वर्ग होगा, जहाँ सुख शांति की बंसी बजेगी, जहाँ अथा आनंद ही आनंद होगा, जहाँ प्रेम का साम्राज्य होगा, जहाँ किसी भी समस्या का नाम निशान नहीं होगा। कलयुग को यदि अंधकार कहें तो सतयुग संपूर्ण प्रकाश का दिन है, एकदम उल्टा है। उस युग की तो हम कल्पना भी नहीं कर सकते। श्री कृष्ण कलयुग में नहीं आ सकता। इस तमो प्रधान सृष्टि पर, धरती पर उसके कदम नहीं पड़ सकते। जब प्रकृति भी पावन हो जाएगी, जब वातावरण भी शुद्ध हो जाएगा, जब यहाँ के गंदे लोग, राक्षस लोग, तामसिक लोग देह छोड़कर वापिस अपने धाम चले जाएँगे, यहाँ सतो प्रधानता हो जाएगी, तब श्री कृष्ण का आगमन इस धरा पर आए होगा। हम सभी इसकी तैयारी करें और अपने को निष्पाप बनाएं, अपने को पवित्र बनाएं। हमारी पवित्रता ही पवित्र आत्माओं का आह्वान करती है। शिव बाबा इस धरा को स्वर्ग बनाने आए हैं, तो आज सारा दिन हम सभी इस आनंद में रहेंगे। लोग तो व्रत करेंगे और हम भी आज कोई अच्छा सा व्रत कर लें अपने लिए, ताकि आज का दिन हमारे लिए यादगार बन जाए कि आज से हम ये नहीं करेंगे, ये करेंगे। अगर आपके संबंधों में टकराव है, आपके घरों में संघर्ष है, स्वार्थ है, क्रोध है, तो आप इसको ठीक करने के लिए कोई व्रत ले लें आज। अगर आप ऐसा करते हैं तो उसको त्याग कर दें, शांति का व्रत लें, पवित्रता का व्रत लें। और यदि कोई दूसरा कुछ करता है ऐसा, तो आप चुप रहने का व्रत लें। आप ऐसे व्यक्ति से झगड़ेंगे नहीं, अपनी बात सत्य सिद्ध करने की कोशिश नहीं करेंगे। तो ये व्रत आपके पारिवारिक जीवन को सुख में बना देगा और मिठाई खाई जाएँगी, आनंद मनाया जाएगा। मिठाई खाने का अर्थ तो सभी जानते हैं, हम मीठे बन जाएं, बहुत मीठे, ताकि हमारी मधुरता दूसरों के जीवन में भी मधुरता का रस घोलने लगे, नम्र बनाने लगे दूसरों को। तो आज का दिन हम सभी के लिए बहुत ही शुभ दिवस है और हम अपनी आंखों में वो स्वर्ग का नजारा और श्री कृष्ण का सीन रखेंगे कि बस वो दिन जल्दी से जल्दी आया कि आया, जब इस धरा पर देवलोक होगा, श्री कृष्ण अवतरित होंगे, उनका साम्राज्य चलेगा, सुख शांति संपदा पवित्रता प्रेम आनंद से ये सृष्टि भरपूर हो जाएगी। आज हम अपने नैनों में भविष्य की वो सभी छवि समाये रखेंगे और बहुत सुंदर अनुभव करेंगे। आज सारा दिन अपने भविष्य के नशे में सब रहेंगे। जैसे ब्रह्मा बाबा को भविष्य का नशा रहता था, हम भी अपने भविष्य को याद करके ईश्वरीय नशे का अनुभव करेंगे। ओम शांति।